Welcome guys, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, Python में हमने आपको फंक्शन सिखाए हैं। उन फंक्शन में आपने देखा होगा हम Return Statement का यूज़ करते हैं। रिटर्न आपने बारीकी से नहीं समझा होगा कि रिटर्न होता क्या है। देखिए, रिटर्न का मतलब होता है लौटाना, और रिटर्न वो वैल्यू होती है जो फंक्शन से मिलती है, और फंक्शन के अंदर हम आर्गुमेंट देते हैं। तो आर्गुमेंट क्या होते हैं, हम आर्गुमेंट को रिटर्न किस प्रकार से लेंगे फंक्शन से, ये सारा जानेंगे प्रैक्टिकल इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। अब देखिए, सबसे पहले हम आर्गुमेंट को देखते हैं। आर्गुमेंट क्या होता है? भाई, we will give to function, जो हम फंक्शन में पास कराते हैं, यानी कि आर्गुमेंट वो वैल्यू होती है जो हम फंक्शन को देते हैं। और रिटर्न की हम बात करें तो रिटर्न क्या होते हैं? Which we take from function, जो हम फंक्शन से लेते हैं। मान लो आपको दो नंबर का जोड़ कराना है, तो इनपुट के लिए आपको दो नंबर चाहिए इनपुट के रूप में। तो जो इनपुट लेते हैं हम उसी को आर्गुमेंट के ऊपर फंक्शन को सप्लाई कर देते हैं, तो वो हो जाता है आर्गुमेंट। और रिटर्न वो वैल्यू होती है जो एक फंक्शन रिटर्न कराता है। तो अब सवाल उठता है कि फंक्शन रिटर्न क्या कराता है, आखिर हम फंक्शन लिखते किस लिए? देखो, फंक्शन लिखते हैं किसी भी डिजायर्ड आउटपुट को पाने के लिए। मान लीजिए हमने इन दो नंबर को ऐड करना था, तो जो ये दो इनपुट लिए हैं तो ये तो आप समझ गए कि ये आर्गुमेंट है। तो रिटर्न क्या होगा? रिटर्न होगा इन दोनों का सम, क्योंकि वही हमारा फाइनल आउटपुट होगा। तो इसका सम होगा, उसके लिए मान लो मैं लिखता हूँ c equal to A plus B, तो जो c होगा यही हमारा रिटर्न होगा। तो हम कह सकते हैं कि जो वैल्यू फाइनल रिजल्ट होगी हमारे प्रोग्राम के लिए वही रिटर्न होगी। अब हम कोई भी एक फंक्शन लिखते हैं और फंक्शन लिखने के लिए हम यूज़ करते हैं DEF का, और यहाँ पे मैं फंक्शन लिखता हूँ ऐड के नाम से मैंने एक फंक्शन बताया बनाया और इसके अंदर मैं a और b दो वैल्यू यहाँ पे ऐड कराना चाहूँगा। क्लियर? तो ऐड कराने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे c equal A plus B. अब हमारा काम होगा सिर्फ c को प्रिंट करना, लेकिन यहाँ पर हम प्रिंट कर देंगे तो रिटर्न क्या करेंगे, यानी जो हमारी फाइनल वैल्यू थी उसको हमने इस फंक्शन में ही प्रिंट कर दिया, तो कुछ रिटर्न करने का मतलब ही नहीं बनता। तो यहाँ पर हम c को रिटर्न करेंगे, तो यहाँ पे हम करेंगे रिटर्न c। ठीक है, हमने यहाँ पे c को रिटर्न कराना है।
तो हमारा फंक्शन सेट हो गया। अब फंक्शन सेट हो जाने के बाद हम अपने प्रोग्राम की बॉडी में जाएंगे और एक एंट्री करेंगे। ये प्रोग्राम हमारा सेट हो गया, यहाँ पे ये पड़ा रहेगा, ये अपने आप में कुछ काम नहीं करेगा। हमने इस फंक्शन को अपने प्रोग्राम में कॉल कराना पड़ेगा, ठीक है ना। तो उसके लिए हम अपनी बॉडी में जाते हैं और यहाँ पे हम कोई भी वैल्यू पास कराते हैं। मैं यहाँ पे कराता हूँ ए इक्वल इंटीजर, हम एक इनपुट ले लेते हैं यूजर इनपुट, तो उसके लिए यूज़ करेंगे इनपुट। अब फंक्शन को आपने कंप्लीट सीखना है तो हमने फंक्शन स्टार्टिंग से बताए हुए हैं। जब तक आपको फंक्शन का बेसिक नहीं पता चलेगा आपको रिटर्न नहीं समझ में आएगा, तो वो भी हमारे वीडियो सारे देखें। और यहाँ भी मैं कोशिश करूँगा कि आप फंक्शन को समझ पाएँ। इनपुट के अंदर हम यूजर से इनपुट ले रहे हैं कि यूजर यहाँ पे एंटर फर्स्ट नंबर यहाँ पे डाले, ठीक है। फर्स्ट नंबर हमने इनपुट्स ले लिया यहाँ पे यूजर से, जो चला जाएगा ए के अंदर, और दूसरा नंबर भी हमने लेना है क्योंकि हम दो नंबर का यहाँ पे ऐड करा रहे हैं, तो यहाँ पे हम कर देंगे इंटीजर, फिर से हम करेंगे इनपुट, दूसरा इनपुट लेंगे यूजर से, एंटर सेकंड नंबर, दो नंबर हमने यूजर से इनपुट ले लिए। अब दो नंबर जब हमने इनपुट ले लिए यूज़र से, तो अब फंक्शन को कॉल करना होगा, क्योंकि फंक्शन तब तक एग्जीक्यूट नहीं होता है जब तक हम उसे कॉल नहीं करते हैं। तो फंक्शन को कॉल करेंगे और इन दोनों नंबर्स को हम फंक्शन में पास करेंगे। तो यहाँ पे मैं फंक्शन को कॉल कराता हूँ, कोई भी एक वेरिएबल ले लेता हूँ मैं, सम के नाम का मैंने एक वेरिएबल ले लिया और इसके अंदर मैं फंक्शन को कॉल करा लूँ। फंक्शन है हमारा ऐड नाम से और इसके अंदर हम दोनों वैल्यू दे देते हैं ए और बी। अब एक बात और क्लियर कर दूं कि जो वेरिएबल हमने यहाँ पे लिए हैं, आप देख रहे हो हमने जो बॉडी के अंदर जो वेरिएबल लिए हैं हमने मेन प्रोग्राम में, इनका फंक्शन में दिए गए ए और बी वेरिएबल से कोई मतलब नहीं है, इनसे उसका कोई कनेक्शन नहीं है। अभी जैसे आप सोच रहे होगे कि फंक्शन में जब हमने ए बी लिया है, ए प्लस बी, तो हम इनपुट भी यही लेंगे और हम ऐड भी इन्हीं को करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे मेन प्रोग्राम में माना गया ए बी और फंक्शन में लिया गया ए बी दोनों अलग हैं, दोनों डिफरेंट हैं। यदि हम यहाँ पे ए बी नहीं लेते हैं, हम कोई और वैल्यू ले लेते हैं। पहले तो मैं इसको बताता हूँ। जैसे हमने यहाँ पे ऐड किया, इनपुट दिया ए, ए के अंदर वैल्यू आ गई, वो वैल्यू डायरेक्ट हमारी इस ए में चली जाएगी। बी के अंदर जो वैल्यू हम डलवाएंगे, जो यूज़र से इनपुट लेंगे, वो इस बी के अंदर चली जाएगी और ए प्लस बी इनका जोड़ होके वो सी के अंदर आ गया। सी को हम रिटर्न करा रहे हैं यहाँ पे। तो यदि हम यहाँ भी चेंज कर दे, मैं यहाँ पे करा देता हूँ एक्स और यहाँ पे करा देता हूँ मैं वाई, ठीक है, और इधर हम करेंगे एक्स और वाई। अब क्या होगा, वही काम सेम होगा। हमने x के अंदर इनपुट लिया, वो यहाँ पे x के अंदर है, ये इनपुट हमारा सीधा कहाँ पे जाएगा, इस a के अंदर स्टोर हो जाएगा, और दूसरा इस दूसरे के अंदर स्टोर हो जाएगा। यहाँ पे x, y और a b से मतलब नहीं है, उसकी पोजीशन से मतलब होता है। यहाँ पे पहली पोजीशन का वैल्यू पहली पोजीशन पे जाके स्टोर होगी, दूसरी पोजीशन की वैल्यू दूसरी पोजीशन पे जाके स्टोर होगी, और यदि हम तीसरा भी लेते हैं कोई नंबर तो तीसरी पोजीशन तीसरे नंबर पे स्टोर हो जाएगी, और उन तीनों का सम होके एक अलग से वेरिएबल में स्टोर हो गया, और जिस वेरिएबल में स्टोर हुआ है उसको हमने रिटर्न करा रखा है। और अब जो ये सी रिटर्न हुआ है ये कहाँ पे रिटर्न होगा, अब ये सीधा वहाँ जाएगा जहाँ से इसको कॉल किया जा रहा है। कॉल कहाँ से किया जा रहा है इस सी को, कॉल यहाँ से किया जा रहा है, तो ये सीधा डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ से ये सम के अंदर स्टोर हो गया। अब मान लीजिए हमने कोई भी दो वैल्यू एंटर करवाई 10 और 20, तो 10 x के अंदर आ गया, 20 y के अंदर आ गया। ये दोनों कहाँ पे चले गए, x a में चला गया और y b में चला गया। तो 10 और 20 वैल्यू यहाँ होगी और 10 और 20 ऐड होके c में आ गया, तो c की वैल्यू 30, 30 को हमने रिटर्न करा लिया। अब ये वापस से जहाँ से कॉल हुआ था वहाँ जाएगा, यहाँ पे आ गया 30 और 30 चला गया सम के अंदर और सम को हमने प्रिंट करा लेना है। तो अब डायरेक्ट हम नीचे आ जाएंगे और यहाँ पे प्रिंट करा देंगे। मैं यहाँ पे प्रिंट करा देता हूँ सम को, बस सेव करा देंगे इस फंक्शन को, प्रोग्राम को अपने को, और रन करा लेते हैं। यहाँ पे एक एरर आ गई, इंडेंटेशन एरर दिखा रहा है हमारे पास। ये यहाँ पे इसकी इंडेंटेशन एरर है, यहाँ पे हमने ये थोड़ा सा इंडेंटेशन यहाँ पे बढ़ाना पड़ेगा। देखो एक्चुअल में ये कहाँ पे आना चाहिए, एंटर प्रेस कराते हैं, ये इंडेंटेशन हमारा यहाँ पे आना चाहिए और इधर, राइट। अब सेव करा देते हैं, रन कराते हैं वापस से। लेकिन ये इंडेंटेशन एरर यहाँ की नहीं बता रहा, ये तो यहाँ की बता रहा है ना, यहाँ पे इंडेंटेशन एरर है। इधर भी ये हमारी फिर इंडेंटेशन एरर सारी आएंगी, ये उसके इक्वल चलेंगे। सबसे मेन ध्यान रखने का यही है Python के अंदर, यहाँ पे इंडेंटेशन एरर आ सकती है। अब सेव करा लेते हैं, रन करा लेंगे। यहाँ पे कह रहा है एंटर फर्स्ट नंबर, हमने डाल दिया, एंटर सेकंड नंबर हमने वो भी डाल दिया, और अब एंटर प्रेस करेंगे तो रिजल्ट हमारा 25। कैसे आया? क्योंकि फर्स्ट नंबर हम एक्स में डाल रहे हैं और सेकंड नंबर हम वाई में डाल रहे हैं, तो x की वैल्यू 10 और y की वैल्यू 15, और ये दोनों जाके स्टोर होगी a और b के अंदर, और a b को ऐड करा के c के अंदर आ गया इनका टोटल सम। वो सम हम रिटर्न करा रहे हैं और रिटर्न होके ये वापस हमारे कॉल के हुए फंक्शन में जा रहा है 25, और ये यहाँ पे स्टोर हो गया सम वेरिएबल के अंदर। सम को हमने प्रिंट करा लिया। यहाँ पे हम और भी आर्गूमेंट साथ में दे सकते हैं। मैं यहाँ पे यूज कराऊँ एडिशन इज और सम, सेव करा लेंगे, फिर से रन करा लेंगे हम अपने प्रोग्राम को। और यहाँ पे फिर से दूसरे नंबर डालते हैं फाइव टेन, देखो एडिशन इज फिफ्टीन। तो फंक्शन अपने आप में रन नहीं होता, फंक्शन पड़ा रहता है। ऐसे ही फंक्शन कब रन होता है, जब उसको कॉल किया जाता है। अब इसको दूसरे एग्जाम्पल के साथ भी समझ लेते हैं। हमने देखो यहाँ पे इसके अंदर दो वेरिएबल लिए, दो वैल्यू डाली है। यहाँ पे मैं इसमें कोई वैल्यू नहीं डालता, इसको मैं खाली छोड़ देता हूँ, ठीक है। ये हमारा फंक्शन हो गया। और इधर से हम इसको इस प्रकार से रिटर्न नहीं करा रहे, हम यहाँ पे रिटर्न करा रहे हैं। इस बार एक्स वाई वैल्यू रहने देते हैं। यहाँ पे हमने एक्स की वैल्यू ले ली, वाई की वैल्यू ले ली, हमने इनपुट यहीं पे दे दिया दोनों का, ठीक है। अभी इनको मैं डिलीट करा देता हूँ, इनपुट हमने दोनों का दे दिया। और यहीं पे हम करा लें, z ले लेते हैं एक वेरिएबल z नाम का, z equal to x plus y. तो हमारा रिटर्न क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे रिटर्न हमारा होगा z। ये देखो हम थोड़ा सा इसको स्मॉल में लेते, नहीं तो आगे दिक्कत खड़ी कर देगा। तो x की वैल्यू और y की वैल्यू दोनों जुड़ के कहाँ चली जाएंगी, z के अंदर चली जाएंगी। और z को हमने रिटर्न करा लेना है, रिटर्न हम करा देंगे z को। बस ये फंक्शन हमारा तैयार हो गया। हम ऐसे ही फंक्शन डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन ये भी हम प्रिंट नहीं करेंगे इस प्रकार से, तो प्रिंट होगा तो हमारा रिजल्ट आएगा नहीं। तो क्या करेंगे, फिर से हम उस फंक्शन को कॉल कराएंगे। यहाँ पे मैं एक वेरिएबल लेता हूँ सम के नाम का, और इसके अंदर दे देता हूँ मैं ऐड फंक्शन को, और प्रिंट कराएंगे किसको, किसी को नहीं, कोई हमने यहाँ पे डिफाइन ही नहीं किया है यहाँ भी, ठीक है। तो इसको भी हम खाली छोड़ेंगे, हमने यहाँ पे कोई भी वेरिएबल नहीं लेना है क्योंकि कोई वेरिएबल हमने इस फंक्शन में पास ही नहीं किया है। सीधा सीधा हम प्रिंट करा देंगे किसको, सम को, हमने सम लिया है, ठीक है। सेव कर लेंगे इसको वापस से और रन करा लेंगे। तो इधर एरर आ गई क्योंकि हमने ऐड में कोई भी वेरिएबल नहीं लिया है, लेकिन यहाँ पे हमने इसको खाली भी नहीं छोड़ा है, ठीक है। अब हो गया, सेव करके अब रन कराते हैं, देखते हैं कोई भी नंबर डाल के। मैं यहाँ पे नंबर डालता हूँ ट्वेंटी फाइव, सेकंड नंबर के लिए टेन, आंसर इज थर्टी फाइव। और जैसे ही हमने फंक्शन को कॉल किया, फंक्शन ने अपना काम कर दिया और वहाँ से फंक्शन टर्मिनेट हो जाएगा। तो फंक्शन में आप कोई भी फंक्शन ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आप ऐड ही करेंगे। ये हमने आपको एग्जाम्पल समझाने के लिए लिया है कि हम रिटर्न क्या लेंगे और रिटर्न होता क्या है। तो उम्मीद करूंगा आपका क्लियर हो गया होगा कि रिटर्न क्या होता है और आर्गुमेंट क्या होता है। ओके, आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें, और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।